अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. आज के इस वीडियो में मैं आपको chicken lollipop बनाना सिखाऊंगी। यहाँ मैंने 350 ग्राम Boneless chicken लिया है, आधा प्याज लिया है, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया पत्ती। इन सारी चीज़ों को हम ग्राइंडर में डाल के अच्छे से पीस लेंगे। तो इसे देखिए मैंने पीस लिया है। अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ टेस्ट के according. Half teaspoon red chilli powder, half teaspoon chilli flakes, one four teaspoon गोल मिर्च powder, half teaspoon ginger garlic का पेस्ट, थोड़े से नींबू का रस, लगभग वन टीस्पून नींबू का रस मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। साथ में मैं इसमें Soya sauce डाल रही हूँ, तो मैं यहाँ पे one teaspoon soya sauce add कर रही हूँ। इससे एक अच्छा सा फ्लेवर भी आएगा और chicken हमारा अच्छे से गल भी जाएगा। उसके बाद मैं इसमें ½ cup गाजर ऐड कर रही हूँ, तो गाजर को मैंने कद्दूकस करके रखा था, और एक पैकेट Maggi masala-e-magic ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा Oregano डाल रही हूँ, Oregano नहीं है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। साथ में मैं इसमें अंडा डाल रही हूँ, तो एक अंडा मैंने लिया है, तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक वाइट का यूज़ कर रही हूँ। आप पूरा अंडे का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे सिर्फ एक वाइट का यूज़ कर रही हूँ। सारी चीज़ों को डाल के आप अच्छे से मिक्स कर लें। काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसका, अलग से टेस्ट आता है। आप अपने गेस्ट के लिए बनाएंगे तो उनको ज़रूर पसंद आएगा। अब मैं इसमें 2 टेबल स्पून Corn flour ऐड कर रही हूँ। साथ में मैं इसमें 3 टेबल स्पून Bread cream ऐड कर रही हूँ, ताकि इसके अंदर एक अच्छी सी बाइंडिंग और एक क्रिस्पी वाला फ्लेवर आए इसके अंदर। तो इन सारी चीज़ों को डाल के आप दोबारा से अच्छे से मिक्स करें। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको एक साइड में रख दें। अब मैं यहाँ पे चीज़ क्यूब ले रही हूँ, तो चीज़ क्यूब को मैं 4 हिस्सों में कट करूँगी, तो आप इसे 4 हिस्सों में कट कर लें एक चीज़ क्यूब को। फिर मैंने यहाँ पे Icecream stick ली है, उसमें मैं चीज़ क्यूब इस तरह से लगा दे रही हूँ। इसके बाद मैं इसको अच्छे से chicken से कवर कर दूँगी। अब chicken का lollipop बना लेते हैं। तो सबसे पहले आप अपने हाथ में तेल लगाइए, उसके बाद आप थोड़ा सा मिक्सचर लीजिए और इसे इस तरह से हाथों पे फैला के चीज़ को आप इस तरह से कवर कर दीजिए और इसे lollipop का शेप दे दीजिए। तो काफ़ी ईजिली से ये कवर हो जाता है। अच्छे से कवर कीजिए, चीज़ आपका बिल्कुल भी दिखना नहीं चाहिए, वरना वो तेल में जाके निकल जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से बिल्कुल शेप दे दिया है। इसी तरह से आप सारे पीसेस बना लीजिए। उसके बाद आप इसे स्लरी में डिप कीजिए। तो मैंने यहाँ पे मैदे और पानी का स्लरी बनाया था, उसके बाद मैंने इसे ब्रेड क्रम्ब में कोट किया है। तो पहले आप मैदे और पानी के स्लरी में डिप करिए, उसके बाद आप इसे ब्रेड क्रम्ब से अच्छे से कोट कर दीजिए सारे पीसेस को। कुछ देर के लिए आप इसे फ्रिज में रख दीजिए 15 से 20 मिनट के लिए। उसके बाद आप इसे फ्राई कीजिए। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब आप इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई कीजिए। डालने के फ़ौरन बाद आप इसे मत चलाइए, जब वो पीछे से हल्का सा थोड़ा सा गोल्डन सा हो जाए उसके बाद आप इसका साइड चेंज कीजिए, वरना ये टूटने लगता है। तो इसे बहुत ही कम चलाना है आपको। इसी तरह से आप इसे पलट पलट के अच्छे से फ्राई कर ले गोल्डन ब्राउन होने तक।
तो ये देखिए, ये कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। जब आप इसे कट करते हैं तो अंदर से जो चीज़ मेल्टेड होके निकलता है तो ये एक सरप्राइजिंग एलिमेंट हो जाता है। ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। आपके गेस्ट को, आपके बच्चों को, आपके फैमिली मेम्बर्स को, सबको बहुत पसंद आएगा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। इसी तरह की और रेसिपीज़ के लिए आप मुझे फॉलो करिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।